नमस्कार दोस्तों देवरुची ब्लोग में आपका स्वागत है तो कैसे हैं आप लोग आशा करती हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे और अब चल रहे हैं नवरात्री तो आज नवरात्री का है दूसरा दिन तो सुभह के सारे काम नुपटा के और हमारी पूजा हो चुकी ह तो वहीं मैं आप लोग को दिखा रही थी कि आज मैंने किस तरीके से सजाया है अपना मंदिर और क्या-क्या पुशाक पहनाई है अपनी मातरानी को और लड़को पाल जी को तो कुछ इस तरीके से है तो इनकी वीडियो मैं आप लोग के साथ पहले ही शेयर कर चुकी हूँ इन दोनों पुशाकों की तो आप लीज चैनल पे जाके चेक कर लीचेगा और मैं उनका लिंक हो सकता है डिस्क्रिप्शन में भी डाल दो तो ये देखिए कुछ इस तरीके से की है सिंपल पूजा करती हूँ मैं ज्यादा नहीं कर पाती हूँ जितना होता है उतना कर लेते हैं बैसे श्रद्दा होनी चाहिए भाव होने चाहिए उसी तरीके से तो कुछ वही दिखाने की कोशिश कर रहे हैं आपको अपने मंदिर का कुछ थोड़ा सा व्यू तो ये देखिए इस तरीके से है मेरा मंदिर और कुछ एक दो पिक्स मेरी इसमें मैंने डाल दी थी क्योंकि मैं शूट नहीं कर पाती हूँ अपनी वीडियो उस वज़ा से तो आज मैं ये बना रही थी अपनी जो रामचुरित मानेस है बुक उसका कवर क्योंकि धूर मिट्टी में जातर गंदी हो जाती है तो उस बुक के अकॉर्डिंग मुझे कितना चाहिए था तो इस तरीके से और अब मैं इस पे लगा लूगी दोनों साइट पे एक कंट्रास्ट कलर की पाइपन लगा लूगी तो चले मैं दिखाती हूं मैंने ये लिए है पेंक कलर की और इन दोनों की साइट पे मैं इनको लगा दूगी तो यह देखे यह मैंने लगा दी है इस वक्त और इसको जो है इसमें थोड़ा डोरी या बटन और लगाने है मुझे तो वह भी मैंने नहीं लगा थे क्योंकि मुझे और कुछ काम करना था तो मैंने आज बनाई थी बहुत सारी पोशाके तो उन्ही को कुछ दिखा रही हूं आप लोग को तो यह थोड़ी हैवी लुक में बनाई है मैंने मातरानी का लहंगा तो रेड और गोल्डन में है तो मेरे पास यह कुछ पीसे वगरा ही जो रहते हैं तो उन्हीं से मैं बना लेती हूं ज्यादा कोई एक्स्ट्रा का कपड़ा वगरा या मार लोग को यह वीडियो कैसी लगी है प्लीज बताएगा जरूर अच्छी लगे तो लाइक कीज़ेगा चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा और प्लीज सपोर्ट कीज़े थोड़ा और यह देखिए कुछ इस तरीके की है यह पुशाक तो यह सिंपल है बिलकुल नीचे पहना दूंगी तो जिस दिन भी पहनाऊंगी तो आप लोग को साथ वीडियो जरू शेयर करूंगी तो यह मैं दीमे दीमे जो है नौ पोशाके बना रही हूं अपनी मातारानी के लिए पूरे नवरात्रे के लिए तो डेली एक्चेंज कर देया करूंगी इस तरीके से बन मैच करके और अपनी मातारानी को पहलाऊंगी तो पहनाऊंगी तो आप लोग को साथ शेयर भी करूंगी और यह जो लेस है यह दिए का इस बहुत ही सुंदर लुक दे रही है एक सिंपल से कप्ड़े पर यह लेस का ही सारा इसका बहुत ही जादा अच्छी लग रही है इस लड़ गोपाल की मैंने इस कपड़े में से बनाई थी तो यह प्यॉर कॉर्टन का है तो गर्मियों के परपस से बहुत अच्छी ड्रेस है यह और मेरे लड़ गोपाल जो है वो जीरो नंबर साइस के हैं तो किती भी छोटी कोशिश करूं बनाने की लेकिन उतनी नहीं बन मैं अच्छा से पहन लेंगे तो यह कुछ मैंने चार पोशा के आज बनाई थी तो आप लोग बताईएगा जरूर कैसी लगी आप लोग को कमेंट करके मुझे बताईएगा जरूर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजेगा और यह देखिए कुछ इस तरी के प्लीज आप लोग गाईज मुझे आप लोग की बहुत ज़्यादा जरूरत है इस वक्त तो प्लीज आप सपूर्ट कीजे लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे चैनल को और इस वाले का जो मैंने अपनी जो राम चरित मानस के लिए cover बनाये था तो इसका आप double use कर सकते हैं या तो आप जैसे किसी चौकी वगरा पर बिच्छाने के लिए use कर सकते हैं या आप ऐसे book cover भी use कर सकते हैं इसको तो मैं इसको देखूंगी किस तरीके से यूज करती हूँ अभी तो इसमें बुक को ही रख दूंगी बटन वगरा लगाऊं तो शायद तो ये है कुछ इस तरीके से था तो सुच आप लोग के साथ शेयर करें देती हूँ और ये हो गई सारी पोशाक है मेरी तो इनके लिए जो है मैंने एक अलग से बॉक्स बना रखा है तो वैसे तो मुझे इसमें ये रेड वाली सबसे मेरी फेवरिट ट्रेस लगी है आप लोग को कौन सी पसंद आई तो मुझे बताईएगा जरूर और ये है बॉक्स तो इस बॉक्स में ही मैं सारे अपने पोशा के वगएरा रखती हूँ मातरानी की और लड़ो को पाल की तो ये देखिए ये बॉक्स मैंने काफी पहले डेकुरेट किया था जब मेरा चैनल नहीं था तो आज की वीडियो गाज यहीं तक थी तो झाल वीडियोग को आज़ जब रखती है झाल